यूपी के सीतापुर में जिला जज का चेंबर अखाड़ा बन गया जिला जज के चेंबर में ही अधिवक्ताओं ने एक दरोगा को जमकर फीटा यही नहीं अधिवक्ताओं ने जिला जज के चेंबर में बैठे एसपी का मोबाइल फोन भी छीनने का फ्रयास किया वीडियो में आप देख सकते हैं कि काले कोड़ वाले वकील किस तरह से खाकी बर्दी वाले दरोगा की जम कर पिटाई कर रहे हैं अधिवक्ताओं के हाथ पैरों के साथ साथ जबान भी चल रही है बुरी तरह से पिट रहा दरोगा आपने आपको बचाने की कोशिश कर रहा है लेकिन अधिवक्ताओं का जुण दरोगा पर बुरी तरह से ताबर तोड़ घू से बढ़ता रहा है मामला यहीं खत्म नहीं हुआ अधिवक्ताओं ने जहां एक तरफ दरोगा की जम कर पिटाई की तो वहीं जिला जजच के चेंबर में मौजूद पुलिस कफ्तान से अधिवक्ताओं ने पहले बैसा बहसी की इसके बाद एक अधिवक्तान ने पुलिस कफ्तान के हांस से उनका मोबाइल चीनने की कोशिश क ये हंगामा कहीं और नहीं बल्कि जिला जजच के चेंबर में हो रहा है वकिल जिला जजच के सामने ही S.P. से जाभिडे एक दरोगा की जम कर पिटाई भी की इस गड़ना के बाद दीवानी न्याले परितर में हालकम को मज़ गया जिसके बाद पूरा परितर चावनी में तमदील हो गया आपके पियारों ने कहा कि उसकी पिटाई की गई है ऐसी कोई बात बिल्कुन मेरे के पियारों ने कहा कि उसको थपर मारने की कोशिश जोई थपर मारे गया और उन सब्सक्रावाई हो ये सारा हंगामा सरकारी जमीन पर बने सीतापूर किलब से अबैद कवजेदारी हटाने के बाद हुआ पुलिस ने अबैद रेस्टोरेंट का हिस्ता जैसी भी मशीन से ध्वस्त करा दिया और सीतापूर किलब पर प्रशासन का ताला जड़वा दिया वहां से पुलिस ने शराब भी बना मत की जिसके बाद किलब के अध्यश वस्ताचिफ को पुलिस ने हिरासत में ले लिया किलब के दोनों पदा अधिकारी ओम परकाश गुपता और रामपाल सिंग पेशे से अधिवक्ता है दोनों को पुलिस हिरासत में लिये जाने से अधिवक्ता उत्केजित हो उठे मामला कोर्ट पहुँचा तो हंगामा चरम पर पहुँच गया वही पुलिस अधिक्चक ने मामले को संग्यान में लेते हुए तीन अधिवक्ताओं के खिलाब मुकदमा दर्जकर 25-25 हजार का इनाम भी गोशित कर दिया है आरोपिया दिवक्ताओं की पुलिस तलाश कर रही है अब सीतापूर कलब पे किसका कबजा माना जाए है? सीतापूर कलब पे प्रशाशन का कबजा है अब पे यहां पे कुछ लोगों ने कभ्जाता रखा था जो अब मैं आपको अथनेता भी बताते हैं और वहां दारू की बाटर्स कारी चीजे बना मतूँ सासक्तारे लोग के इनके पास फोटोग्राब से इंके इस लाबी बिखने डिखे जा रहे है